दोस्तों, ये मेरा स्वेटर जो है, आप देख सकते हैं इस पर कितनी ज़्यादा मैल है, कितनी कड़ी मैल है। और आज मैं आपको दिखाऊँगी कि आप वॉशिंग मशीन में इतना कड़ा से कड़ा मैल स्वेटर से कैसे निकाल सकते हैं।
दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में कहा था कि मैं आपको सारे वुलन्स धो के दिखाने वाली हूँ तो आज मेरे पास एक बाल्टी वुलन्स है। चलिए तो इसको धोते हैं। तो अब आप मेरे साथ गिनिए। One two three four five six seven eight eight like इतने सारे वुलेंस है। अब सबसे पहला काम ये होगा कि जितने भी वुलेंस है उसका मैं चेन और बटन को क्लोज कर दूँगी, ठीक है? मैंने यहाँ सारे स्वेटर्स के चेन लगा दिए हैं, उनके बटन्स लगा दिए हैं। आप सबके चेन्स और बटन लगा दें। देखिए, मैंने आपको जनरली बताया है कि आ, आप ये जो पी टूज़ का हैवी प्रोग्राम है वो यूज़ करके आप लगभग सारे कपड़े धो सकते हैं। अगर आप ज़्यादा कपड़े धो रहे हैं, जैसे ये भारी है इतना वुलेंस हैवी हो जाता है, मशीन में फंसने लगता है, मशीन हिलने लग जाती है, तो उससे बचने के लिए मैंने आपको बताया था कि ये जो पी टू हैवी प्रोग्राम है इसे मैं जनरली यूज़ करती हूँ फॉर हैवी क्लोथ्स। बट यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ पे पी सेवन वुलन करके एक प्रोग्राम है, ठीक है? तो ये जो पी सेवन वुलन प्रोग्राम है ये पी टू हैवी प्रोग्राम से कैसे अलग है? जैसे कि हैवी वाले में मैं अपने से कुछ भी सेट कर सकती हूँ, लाइक पावर ऑन कर दिया, ठीक है, यहाँ से पी टू प्रोग्राम चुन लिया। अब पी टू के बाद मैं खुद से वाटर लेवल, खुद से हीटिंग चुन सकती हूँ कि मुझे कितना चाहिए। पर जैसे ही मैं P three, P four, P five, P six, P seven जो कि वुलन प्रोग्राम है, इसमें खुद से पानी का लेवल मैक्सिमम चुन लेता है और जो वार्म है वो चुन लेता है। तो आप बोलोगे कि हाँ ठीक है, पी टू चुन लेंगे और हम खुद से पानी का लेवल मैक्सिमम और वार्म चुन लेंगे, लेकिन अभी भी एक डिफरेंस मैंने नोटिस किया है, मैं इतने दिनों से यूज़ कर रही हूँ, मैंने देखा है जो पी सेवन के टाइम में जो मशीन का जो घूमने का मूवमेंट होता है ना, वो एक अलग मूवमेंट होता है, वो थोड़ा डेलिकेट वे में घूमता है, इतना ज़्यादा नहीं घूमेगा कि आपके पूरे कपड़ों को निचोड़ देगा, ख़राब कर देगा। तो थोड़ा डेलिकेटली ये घूमता है, जिसके कारण आपके वुलेंस ख़राब नहीं होंगे। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप वुलेंस जब वॉश करें तो आप पी सेवन जो वुलन प्रोग्राम है उसको यूज़ करें, क्योंकि जो मशीन का मूवमेंट प्रोसेस है वो बदल जाता है, ठीक है। तो यहाँ सबसे पहले मैं दबा देती हूँ पी सेवन, हमने वुलन ले लिया है, अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट इसमें सारे प्रोग्राम सेट हो जाते हैं, आपको कुछ नहीं करना है। और सीधे मैं स्टार्ट बटन दबा लूँगी। स्टार्ट के बाद यहाँ बोल रहा है एक कप आपको डालना है, लेकिन अब मैं आपको बता दूँ कि ये वुलेंस जो है गंदे, एक कप से काम नहीं होने वाला है। अब मेरे पास यहाँ पे है ईजी, मैं इस ईजी का तीन कप तीन कप डालूँगी। सोचेंगे कि इसमें तीन कप क्यों डालेंगे, एक कप लिखा है तो अब आप देखिए ये जो मेरे पास एरियल वाला है इसका कप देखिए, ठीक है, इसके कप का साइज़ देखिए और आप इसके कप का साइज़ देखिए, काफ़ी अंतर है, ठीक है। तो इसका जब हम तीन कप डालेंगे तब वो इसके एक कप के बराबर होगा। इसलिए मैंने आपको कहा कि आप इजी वाले के तीन कप को डालो ताकि वो एक कप के बराबर हो और कपड़े हमारे काफ़ी ज़्यादा भी है। आठ woollens, आठ स्वेटर हम धो रहे हैं, जो कि छोटी मोटी बात नहीं है। आप इतने को धोएंगे आपका कमर दुख जाएगा अगर हाथों से, ठीक है। तो मैंने यहाँ एक कप डाल दिया, ये रहा दूसरा कप, ये रहा तीसरा कप। शिट दोस्तों, हमेशा ये गलती मेरे साथ होती है, जब भी मैं वीडियो रिकॉर्ड करके करती हूँ ये पहले ही गिर जाता है, क्योंकि मैं कैमरा में देख के डाल रही होती हूँ तो थोड़ा कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम हो जाता है। तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं ऐसे स्वेटर को लूँगी और इससे यहाँ पे ये ले लूँगी, ओके। तो अब, अब मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगी कि अब ये जैसे विंटर्स चले गए और अब मैं इसे अलमीरा में पैक करके रख दूँगी तो इनसे अच्छी खुशबू आए, तो लाइक ऐसा खुशबू मेंटेन रहे तो मैं कंफर्ट का एक ढक्कन डालने वाली हूँ। आह, इसकी खुशबू सच में काफ़ी अच्छी रहती है। कंफर्ट को कैसे यूज़ करना है मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हो। सेम गलती कैमरा में देख के मैं डालती हूँ और ये मुझसे पहले ही गिर जाती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगेन मैं ऐसे लूँगी और लाइक पोंछ दूँगी, ठीक है ना। अब मैं इसे करती हूँ क्लोज़। जैसे ही मैं करूँगी क्लोज़, प्रोग्राम हो जाएगा स्टार्ट। इसने लिया है फोर्टी फोर मिनट्स का टाइम। पानी भरना शुरू हो चुका है, तो पानी अब भरेगा। जैसे ही मैं मशीन को ओपन करती हूँ सारा काम रुक जाता है, तो इसमें कोई डेंजर नहीं है कि बच्चे आएंगे और उन्हें करंट लग जाएगा, कुछ हो जाएगा, मशीन पूरा रुक जाएगी, ठीक है। और ये मेरा सेवन के जीज़ का है, आप इससे और शायद ज़्यादा के जी का भी आता है, आप देख सकते हैं मार्केट में। ये फुल्ली ऑटोमेटिक है, अब मुझे कुछ करना ही नहीं है। फोर्टी फोर मिनट्स का टाइम है। अब आप सोचेंगे कि ये घट क्यों नहीं रहा है समय, ये समय इसलिए नहीं घट रहा है क्योंकि पानी भरने का टाइम और पाइप से पानी निकलने का टाइम वो इसमें इंक्लूडेड नहीं रहता है। अब पानी भरने में दस मिनट लगता है तो वो दस मिनट इसमें नहीं दिखाएगा। ये दस मिनट है सोकिंग, वॉशिंग, रिंस और ड्राई, मतलब ये जो टाइम जो है वो इन सब का है, ठीक है। और एक्सप्रेस वॉश कैसे यूज़ करना है, चाइल्ड लॉक कैसे करते हैं, ये सब मैंने आपको वीडियोस में बताया हुआ है, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। और अब मैं आपको दिखाऊंगी फिनिश रिजल्ट्स की सफाई कैसे हुई।
लेकिन जैसे हम लोग देखिए पूरा स्वेटर को नहीं धो रहे, पूरा एकदम गीला करके, पूरा भारी करके एकदम स्वेटर को नहीं धो रहे जिस तरह से लोग धोते हैं। हम लोग इसको मशीन में ही धोएंगे, पर मशीन में क्या है जो इतनी कड़ी दाग है ना वो लाइट हो जाती है पर पूरी नहीं निकल पाती है। इसलिए अगर हमें पता है कि ये बहुत ज़्यादा स्वेटर गंदा है तो हम इसे इस तरीके से साफ़ कर लेंगे इजी लेंगे और अपने हाथों से बिना कोई ब्रश लगाए, सी कितना ईजिली इसका जितना भी गंदगी है वो हाथ से ही निकल गया। थोड़ा सा मेहनत करिए, और भी सब स्वेटर में करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सब स्वेटर इतना गंदा नहीं होता है। आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या करती हूँ। मैंने यहाँ एक मग पानी ले लिया है। मैंने पानी में पहले इसे डुबो के गीला कर ले रही हूँ। मैंने इसके जहाँ मैल, कड़ी मैल वाली पार्ट है, उसके लिए हमें washing machine में डालने से पहले थोड़ा खुद से काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने ए डिटर्जेंट लिया। इस तरीके से रगड़ने से जो मैल है वो निकल जाती है। तो जब कड़ी मैल को आप इस तरीके से निकाल, पॉकेट्स वाले एरिया में भी लाइक थोड़ा सा गंदगी रहता है, तो आप पॉकेट्स वाले एरिया में भी अलग से जहाँ जहाँ आपको कड़ी मैल दिखे वहाँ पे थोड़ा सा अपने हाथों से लाइक आप उस चीज़ को रब कर दे, और हाथों से ही रब करिएगा दोस्तों, इसमें आप ब्रश मत लगाइएगा वरना जो woollens है वो ख़राब हो जाएंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें कि अपने हाथों से ही आप रब करें। और उसके बाद अब मैं washing machine में इन सबको धोऊंगी। दोस्तों मैं यहाँ पे फ़िलहाल यूज़ कर रही हूँ आरसीएम का आता है Pixar genius of home care liquid detergent pro wash gentle on woollens and delicate fabric remove stain. तो आप इजी भी यूज़ कर सकते हैं, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। और एक्चुअली ये काफ़ी अच्छे से गंदा हटा रहा है। अगर मैं इसे डायरेक्ट इसके ऊपर डाल रही हूँ और मैं अपने कपड़ों को अपने हाथों से जेंटली जब रब कर रही हूँ तो जो भी दाग है वो काफ़ी अच्छे से निकल जा रहा है इससे। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। मैं जनरली हर डिटर्जेंट का इतना तारीफ़ नहीं करती हूँ, तो मुझे ये अच्छा लगा। और ऐसा नहीं है कि वो कोई पेड है ये या फिर मैं इसकी आ, आपको बोल रही हूँ लेने के लिए। आप जो चाहे वो डिटर्जेंट यूज़ करें, बट वो woollens के लिए हो स्पेसिफिकली। मेरे पास यही सबसे कड़ा मैल वाला यही था मेरे पास, और किसी भी स्वेटर में इतनी कड़ी मैल नहीं है।
दोस्तों मेरा यहाँ प्रोग्राम हो चुका है फिनिश, और अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरे कपड़े। सबसे पहले मैं आपको वो जैकेट दिखाऊंगी जो सबसे ज़्यादा गंदा था। सी, ये रहा वो जैकेट, और इसके जो हाथ वाला एरिया था वो बहुत गंदा था। देखिए सारा मैल निकल गया। इसके पॉकेट्स के पास थोड़ी सी गंदगी थी, वो भी एकदम क्लीन हो गई। मेरे सारे स्वेटर अच्छे से धुल के तैयार है, किसी में कोई डैमेज नहीं हुआ है, सब कुछ अपने अपने जगह पे इंटैक्ट।
दोस्तों मुझे काम था इसलिए मैं कपड़ों को निकाल नहीं पाई थी washing machine से, मैं बाहर चली गई थी, तो मेरा आते आते शाम हो चुका है, तो इसलिए मैंने अभी शाम में कपड़ों को निकाला और अभी रूम के अंदर ही मैंने इसे लगा दिया है। कल सुबह मैं इसे धूप में डाल दूँगी, ये बहुत अच्छे से सूख जाएगा। तो washing machine होने का ये भी एक फ़ायदा है कि धुल जाने के बाद अपने कपड़े पड़े रहते हैं, जब आपको फुर्सत हो, समय मिले, आप आराम से अपने अकॉर्डिंग उसको लाइक हैंग कर दो।
लाइक करें दोस्तों।